नमस्कार दोस्तो An apple a day keeps a doctor away English का एक बहुत प्रिसिद्ध वाक्य है जिसके हिसाब से हर दिन सेब फल को उप्योग से doctor को दूर रखा जा सकता है सेब स्वाद में बेहतरीन होने के साथ साथ के प्रकार के पोशक तत्वों से बरा हुआ होता है सेब फल को सीधे ही खाया जा सकता है फ्रूट सलाद का हिसा भी बनाया जा सकता है इसे नीमित तोर पर अपनाने के अंगिनेज फायदे हैं इसे अपने डाइट का हिसा बनाने के लिए आप एक और अब तरीका अपना सकते हैं और वे तरीका है इसे जूस के रूप में इस्तिमाल करके सेब को सबसे जादा स्वस्थ वर्तक और बेविनताओं से बरा हुआ फल समझा जाता है इसके जूस को सारी दुनिया में काफी मातरा में उप्योग किया जाता है ये बड़े पेमाने पर पसंद किया जाता है ये बाजार में रेडिमेट भी उपलब्द है परन्तु गर पर बढ़ने जूस के तोर पर इसे इस्तिमाल करने का सबसे अधिक फायदे मंद है सेब फल में एंटि आक्सिडंट बरपूर मतरा में होता है इसमें पाये जाने वाले पॉलिफेनाल और फ्लेवनाइड्स दिल के स्वस्ता के लिए बहुत फायदे मंद होते हैं इसके अलावा आपके शरीर के लिए अवश्चक मिनेरल्स और पोटेश्यम तत्वों का बहतरीन स्रोथ है दिन में एक बार सेब के जूस को लेने से हृदे के लिए सुचारू रूप से काम करना असान हो जाता है सेब उससे दमा रोगियों को अत्याता है इससे दमे के अटैक को रोकने की शम्ता होती है इसमें होने वाला फ्लेवरनाइड्स फेफ़णों को ताकतवर बनाता है शोद से ये थाबित हो चुका है कि जो लोग निमित रूप से सेब के जूस का सेवन करते हैं उन्हें फेफ़णों संबंदी बिमारियां होने की समभावना काफी कम हो जाती है सेब में मुझूद अलकानिलिटी लिवर को शटीर के शोदर में मदद करता है सेब फल में शरीर के पी एच स्तर को नियंतरित करने का गुन होता है इसकी बाहरी परत में मुझूद पैक्टिन से पाचन तंतर दुरुस्त होता है इसका कॉलेस्टरोल के स्तर को कम करने का अनूठा गुन होता है अत्यादिक लाइफस्टाइल में बड़े हुए कॉलेस्टरोल की समस्या बड़े पेवाने पर फ्याल चुकी है और ये हृदे संबंदी रोगों का मुख्य कारण है इस प्रकार सेव फल का जूस अपना कर आप अपने हृदे को सुरक्षित रखने का एक असान रास्ता अपना सकते है सेव में मुझूद विटामिन सी संतूलित मात्रा में होता है साथ ही इसमें आईरन और बोरान भी पाया जाता है इन सभी के कंबिनेशन से हड्डियों में ताकत आती है इसमें मुझूद विटामिन सी से इम्यून सिस्टम भी सुधरता है सेव के निमत इस्तेमाल से शरीर में बैक्टेरिया और जर्म से लड़ने की शमता भी बढ़ जाती है आपको जानकर अश्चर्य होगा कि सेव अनुखा एक ऐसा फल है जिसमें ट्यूमर और कैंसर जैसे बयानक रोगों से लड़ने की शमता होती है इसमें पाये जाने वाले फलेवनाइट्स और फेनॉलिक एसिड से ट्यूमर शरीर को बचाये रखने का गुन होता है तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आये तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद